डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट गौहर और आप देख रहे हैं गोगीज़ वीडियो। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कैसे हम अपने google chrome से safe web browsing कर सकते हैं। जी हाँ, google chrome से हम safe web browsing कर सकते हैं। यहाँ पे safe web browsing से मुराद आपको और आपकी डिवाइस को ख़तरनाक वेबसाइट से बचाया जा सकता है। जब आप web browsing कर रहे होते हैं तो आपको पता भी नहीं चलता कि बहुत सारे कोड्स और स्क्रिप्ट आपकी डिवाइस में रन हो जाते हैं जो आपको और आपकी डिवाइस को बेहद नुकसान पहुंचा सकते हैं। यानी आपका डाटा हैक हो सकता है, आप पासवर्ड हैक हो सकते हैं, आपकी पर्सनल एक्टिविटीज़ हैक हो सकती है। तो उसके लिए गूगल ने आपके लिए बहुत हद तक safe web browsing करने में मदद दी है। आइए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले अपने हम गूगल ब्राउज़र में जाएंगे। गूगल ब्राउज़र हम ओपन करते हैं। गूगल web ब्राउज़र में जब जाएंगे तो हमारे पास यहाँ पे आ, सब में एक पेज ओपन हो गया है। आपको ऊपर देख सकते हैं, ये तीन डॉट्स आपको नज़र आ रहे हैं। थ्री डॉट्स के ऊपर हम जब इसको क्लिक करेंगे तो हमारे पास कुछ ये ऑप्शन शो होंगे। यहाँ पे आप ऑप्शन देख रहे हैं, हमें सेटिंग्स में जाना है, गूगल ब्राउज़र के सेटिंग्स में जाना है। वहाँ पे हमने सेटिंग देखी। जब ब्राउज़र ओपन करेंगे तो हमारे पास कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। तो हमने सबसे पहले web ब्राउज़र की सेटिंग्स में जाना है। तो आप देख सकते हैं ऊपर तीन डॉट्स आपको नज़र आ रहे हैं। जब हम इसको एक बार टैप करेंगे तो हमें ऑप्शंस शो हो जाएंगे। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन ढूंढना है। ये देख लें, सेकंड वन, हमने सेटिंग के ऑप्शन को क्लिक किया तो हमारे पास मज़ीद ऑप्शन आ जाते हैं। तो हमने यहाँ पे प्राइवेसी ऑप्शन को, सेक्शन को सिलेक्ट करना है। आप देख सकते हैं कि प्राइवेसी के मज़ीद ऑप्शंस हैं। यहाँ पे हमने safe browsing के सेक्शन में जाना है। आप देख सकते हैं उन्होंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है safe web browsing protect you and your device from dangerous sites, ये हमें बता रहे हैं। तो हम इसको चेक लाजमी करेंगे क्योंकि ये वो साइट्स को रोकता है। हम समटाइम ऐसी वेबसाइट्स को ओपन कर लेते हैं जिसमें Malware होते हैं, वायरस होता है, कोड्स रन हो जाते हैं जो कि हमारे डाटा को हैक कर सकते हैं, हमारे पासवर्ड्स हैक हो सकते हैं और मज़ीद बहुत सी आपकी डिवाइस को प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, आपकी विंडोज़ क्रैक हो सकती हैं, आपका हार्डवेयर डाउन जा सकता है। तो इन चीज़ों को बेहतर करने के लिए, इनसे बचाने के लिए उन्होंने ये ऑप्शन आपको प्रोवाइड किया है। तो हम इसको चेक कर लेंगे।
अगर आप भी आपके ऑलरेडी चेक है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो आप इसको चेक कर लें। ये आपकी डिवाइस के लिए बहुत ही और आपके डाटे के लिए बहुत ही मुफीद है। तो दोस्तों ये था आज का टॉपिक। तो उम्मीद करता हूँ आपको इसकी समझ आ गई होगी। और इस, इस वीडियो के बारे में अगर आपको जानना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे ज़रूर कमेंट कीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो काइंडली इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.